सो नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ Vivoi 35 मुवाईल में डबल टैप ओन ओफ स्कीन सेटिंग कैसे किया जाता है जैसा कि दोस्तो अभी आप देखना इस पर मैंने डबल टैप किया तो दोस्तो इसकीन ओफ हो चुकी है और जैसे दोस्तो मैं डबल टैप करूँगा तो दोस्तो इसकीन ओन हो चुकी है तो ये कौन सी setting है कैसे आप enable करोगे चलिए दोस्तो मैं आपको बता देता हूँ तो friends इसके लिए आपको करना क्या होगा आप अपने mobile के दोस्तो setting को open कर लिजे mobile की setting open होने के बाद आपको scroll down करना है यहाँ पर shortcut accessibility का option देखने को मिल जाएगा इस पर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर smart motion का दोस्तो option दिखाएदेगा इस पर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर first number पर दोस्तो दिखे smart screen on off का दोस्तो option दिखाएदेगा इस पर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पाद दोस्तों दिखे double tap to light का दोस्तों option मिलेगा ये भी tick disable होगा इसको आप enable कर दीजे उसके बाद यहाँ पाद double tap to turn off ये भी tick disable होगा इसको आप enable कर दीजे बस दोस्तों ये जो है setting successfully हो चुकी है आप आप जो है double tap करने से screen off कर सकते हो और double tap करने से screen on कर सकते हो अगर वीडियो मेरा आपको परसंदा है तो like से subscribe जरू करें और वीडियो से related कोई सवाल है तो आप comment करके पून सकते हैं